तो आपके लिए लेकर आए हैं एक और पेनी स्टॉक जो लोगों को लगातार मालामाल बनाता हुआ जा रहा है। नाम है bag films and media limited. तेरह रुपये के अराउंड ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आज बीस परसेंट का जंप स्टॉक में दिखाई दिया। पिछले पाँच दिनों में पैंतालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। पिछले एक मंथ में एक सौ बारह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, छः मंथ में एक सौ छियानवे परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक साल में एक सौ पैंसठ परसेंट के positive return. Max chart green में है, जो कि सबसे अच्छी चीज़ है। किसी टाइम पे स्टॉक ये हंड्रेड को टच करने वाला था, ninety eight ninety nine rupees से लुढ़क के स्टॉक आ गया नीचे। दो हज़ार बीस में यही स्टॉक ट्रेड कर रहा था तकरीबन तकरीबन एक रुपये डेढ़ रुपये के अराउंड, जहां से स्टॉक ने तेज़ी दिखाई और अभी आपको दे दिए अराउंड अराउंड वन थाउजेंड परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने वाले हैं। ऐसे में अगर बात करें कंपनी के रेवेन्यू की तो क्वार्टर टू में eighty percent year on year basis पे इंक्रीज़ हुआ था। नेट इनकम 322% इंक्रीज हुई थी, डिल्यूट EPS 337% इंक्रीज हुआ था, नेट प्रॉफिट मार्जिन 223% इंक्रीज हुआ था और ऑपरेटिंग इनकम 1383% इंक्रीज हुई थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। 1993 से कंपनी काम कर रही है। अब लिहाजन क्या है कि जब भी हम किसी पेनी स्टॉक की बात करते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस ये होते हैं कि कंपनी के जो फंडामेंटल होते हैं ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर देखते हैं कि कंपनी के फंडामेंटल जो हैं वो कैसे हैं। सबसे पहले मार्केट कैप की बात करें तो 260 करोड़ की कंपनी की मार्केट कैप है और स्टॉक पी है 25, यानी कि आपको अंडर वैल्यू ये स्टॉक दिखाई दे रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी दोनों ही बहुत बुरे हैं, यानी कि आपकी अगर रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव में है तो ये बहुत ही ज़्यादा बुरी चीज़ है कि आपकी जो इक्विटी के ऊपर कंपनी को रिटर्न लेनी है, कंपनी वहाँ से कमाना तो क्या है, कंपनी उल्टा गंवा रही है। तो ये एक मेजर इशू कंपनी के लिए है। कंपनी डिविडेंड नहीं देती, कर्जा कंपनी के ऊपर नहीं है, ये एक अच्छा साइन है कि छोटी कंपनी है उसके ऊपर कर्जा नहीं है। प्रमोटर होल्डिंग तकरीबन तकरीबन 47% है, जो कि डिसेंट कह सकते हैं, बहुत अच्छी नहीं है बट ठीक है। सेल्स कंपनी की 11% इंक्रीज़ हुई थी, बट इसके बावजूद चार सौ पैंतालीस पचवंजा percent, four forty, four fifty five percent company का प्रॉफिट ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। अगेन बहुत ज़बरदस्त है। रिजर्व की बात करते हैं तो कंपनी के पास 107 करोड़ रुपए रिजर्व में है, कर्जा कंपनी के ऊपर है नहीं है, तो ये तो दो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं कंपनी के लेके। अगर यहाँ पर बात करें तो पिछले कुछ टाइम से यहाँ पर स्टॉक में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ता नज़र आ रहा है, यानी कि लोग अब यहाँ पर इंटरेस्ट ले रहे हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं इन्वेस्टर्स की, तो देखिए 46% होल्डिंग थी 2020 में, अभी भी उतनी है। F Is, D Is, government ने एक पैसा नहीं लगाया हुआ, बाकी सभी चीज़ें हमें नॉर्मली दिखाई दे रही हैं। प्रॉफिट कंपनी कुछ खास नहीं कर रही। अगर बात करें तो सेल्स 2012 में 117 करोड़ थी, अभी भी 112 करोड़ है, तो उसी लेवल के अराउंड ट्रेड करती नज़र आ रही है। नेट प्रॉफिट पहले कंपनी लॉस में थी बिल्कुल ही, अभी कंपनी ने थोड़ा सा इंप्रूव किया है, जो कि लॉस काफ़ी ज़्यादा कम कर लिया। माइनस वन का मतलब कि एक करोड़ के अराउंड कंपनी लॉस में है, इससे पहले तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस करोड़ के लॉस में थी। छोटी कंपनी है तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दिखा देती रहेंगी। तो लिहाजन मैं तो यहाँ पर पाँच में से दो स्टार देना पसंद करूँगा शेयर को, लेकिन आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हल्की फुल्की बाइंग करके चल सकते हैं, इन केस स्टॉक कभी पंप एंड डंप हो जाए, फिर परफॉर्मेंस थोड़ी सी इंप्रूव कर ले तो स्टॉक में आपको बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिखाई देंगे। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही, फिर भी कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस।